हम आपको बताएंगे कि स्वपन में सांप किस-किस को दिखते हैं सांप दिखें कभी हाथ उठा करें जिनको स्वपन में दिखते हूँ काला दिखता है कि हरा पीरा नीला दिखता है काला हम आपको दो स्वपनों का अर्थ आज बताएंगे एक तो सिव को सवपन में देखने का मतलब क्या होता है दो ती है सांप को सवपन में देखने का क्या मतलब होता है ये दो चीजें आज समझ लें और फिर इच्छा तो हमारी बहुत कुछ होती है ऐसा से बता दें पर हमको लगता है कि आप लोग हलके में ले लेते हो क्योंको free of cost मिलता है न आपको और जिन लोगों को कोई चीज free of cost मिलती है उसका मेथ तो नहीं समझते एक और बात बता दें कोई भी चीजें free of cost मिलती है न तो mostly मिलती भगवान के यहां से और गुरू के यहां से ही है बागी के तो सब की cost लगी हुई अब कोई कहेगा माराज आप तो कहते हैं कि कथा सुनने आना है तो उसमें जिज्मान बनना पड़ेगा इसके पीछे reason एक ही है कम से कम लोग आएं क्यों कम क्यों आएं बोले कोरोना चल रहा है guideline ऐसी है इसका मतलब यह नहीं है कि अगर हम चाहते तुम जिज्मान बनो तो इसका यह अभी प्रहने के धन आ जाए इसका मतलब यह है कि धन लोगों पहई ही नहीं समय कम है तो वो spend करेंगे यह नहीं तो कम आएंगे और जिनको ठाकुर जिने दे रखा है वो गिने चुने आएंगे और एक संख्या limit होने पर जो हमने सोची हुई है उसके बाद बंद कर देंगे तो यहां मतलब यह है कि कम लोग इसलिए आएं कि आप भी स्वरक्षित रहें और हम भी स्वरक्षित रहें पहली बाद तो भगवान के यहां और गुरू के यहां तो जफिरी ही मिलता है mostly तो यहां से आज आपको बताएं जिन जिन को यह पूछना आएं जो समझना आएं कि शिव जी हमको उस्वपन में आते हैं जो हमारे संपरदाएं के लोग हैं जो हम लोग हैं हमें हमारे राधा कृष्न प्रिया कांज आप कई मनों कामना अपने मन में धार्न किये हूए हैं आप चाहते हैं कि हमारी वो मनों कामना पूरी हो जाए आपको कोई सुछ संदेश मिलने वाला है आपका कोई मनुरत सिद्ध होने वाला है जो अन्मेरिड हैं हो सकता उनको विवा हो जाए जो जॉबलेस हैं हो सकता उनको जॉब मिल जाए और भी जो आपके मनुरत हैं कव जब आपके आराध्य आपको स्वप्न में दर्सन दे अब बहुत से लोग तो ये कहेंगे कि न तो हमें जॉब चाहिए ना हमें कोई मेरिड वेरिड का लपड़ा है ना हमें तो हमें क्या मिलेगा तो जो सरवो परिफल है भगवत प्राप्ति उस तरह भगवान ने आपको इसारा कर दिया है कि अब तु मेरी सही दिसा में चल रहा है ऐसे ही लगा रहा है जैसे आज स्वप्न में आया हूँ वैसे ही प्रतक्ष में भी आ जाओंगा ये अपने आराध्य को स्वप्न में देखने का फल हुगा अब ध्यान दें अगर संसारिक कोई बस्तू आपको चाहिए तो वो सिद्ध हो जाएगी वो मिल जाएगी और अगर वो नहीं चाहिए तो फिर भगवान ये कहते हैं डॉन्ट वरी आई विल कम तो यू आफ्टर सम टाइम जस्ट क्यरियाओन वो है वैसे तो मैं बहुत लंबी लिस्ट लेके आया था अस्वपनों की किसी मुर्दे को देख लें तो क्या होता है बरात को देख लें तो क्या होता है और बहुत हैं हाती को देख लें तो क्या होता है पर मैं सोचरा हम बाद में लेके करके वीडियो बनाके डाल देंगे तो ज़्यादा आप लोग इंट्रस्ट लेके सुनोगे आज कल यही तो चलता है कथा को शेयर करने में डन लगता है लेकिन प्रॉफिट की बातें कर दो बहुत देखो अभी इसमें हमने कह दिया बड़ा काम से दोगा कब जब आरा दिको हम लोग सुपन में देखेंगे तो अगर इसकी हेडलाइन यह लोग डाल दें कि भगवान को सुपन में देखने से होंगे आपके सारे मनों कामना पूर्ण सुनिए वीडियो फिर देखिए लग जाएंगे लोग देखने मतलब की बात देखते हैं अब कथा तो तीन गंटे की यह कौन सुने दूसरा सबसे एहम परशन है बहुत सुनगा स्वपन में अगर सांप दीखे तो क्या करें यहां सांप दो परकार के स्वपनों का वर्णन है एक काला सांप दीखे काला सांप अगर आपको दीखता है तो इसका मतलब है कि आपका मान सम्मान बढ़ेगा अगर काला सांप दीखे काला सांप दीखे तो आपका मान सम्मान बढ़ेगा आपका धन बढ़ेगा जो कार्याप करेंगे वो सम्मानी हो जाएगा और जगे-जगे पर आप समाजी की स्तर पर परिवार की स्तर पर आपका सम्मान बढ़ जाएगा कव जब काला सर्फ स्वपन में दीखे लेकिन वही सर्फ अगर आपको खाने के लिए दोड़ता हुआ दीखे या क्रोधित दिखे या फुंकार मारता हुआ दिखे और अन्य कलर का दिखे तो वो सुब नहीं है इसका मतलब है कि आपके सत्रू आपके खिलाप सड्यंत्र कर रहे हैं आपके सत्रू आपके सम्मान को ठेश पहुँचाना चाहते हैं वो जो हैं आपके सत्रू हमेशा आप पर हावी रहने की प्लानिंग कर रहे हैं तो मारा जब ऐसा स्वपन दीखे तो क्या करना चाहिए वो ऐसा स्वपन अगर दीखे सांप खाने के लिए दोड़ रहा है या सांप दांत निकाल रहा है तो फिर क्या करना चाहिए उस इस्तिती में हमको भूत वावन बोलेनाथ के सिविलिंग का अवशेक करना चाहिए बेल पत्र चड़ाना चाहिए जब आप सिविलिंग पर बेल पत्र इत्याद चड़ाते हैं तो उससे आपके सत्रूओं का दमन होता है तो ये दो तीन स्वपन हमने आपको बताए है वैसे तो हम पर लिष्ट बहुत लंबी है कम से कम हमने तीस स्वपनों के विशे में सोध किया तीस और ये स्वपन आते हैं पित्र आते हैं कि नहीं जो मर गए वो हमारी स्वपन में आते हैं आते हैं ना, उस पे भी हमने प्लान किया, सोचा है, मतलब पढ़ा है, और कई वार गोड़ा दीखता है, स्वपन में दोड़ता हुआ, कई वार आती दीखता है, कई वार कुत्ते त्याद दीखते हैं, इस सब स्वपन का एक अलगी संसार है, स्वपन के लिए तो यह कह सकते हैं ना, सोते चेन ना जगते चेन, यही है न, तो इस से बचने के उपाई भी हैं, बाद में बताएंगे फिर कभी समय होगा,